हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों अगर आपके भी स्मार्ट टीवी में कुछ इस तरीके का आपको ओप्सन देखने को मिलता है जैसे कि यहां पर लिखा आ रहा है could not system update कुछ इस तरह के आपके भी MI LED TV में आ रहा है तो simply आपको करना क्या है आपको जाना है आपके MI LED की setting में LED TV की setting में यहां से जाना है device performance में उसके बाद दोस्तों आपको जाना है about में about में आपको जाना है दोस्तो system update पर system update पर आपको click कर देना है तो थोड़े देल में यहां पर आपका MI LED TV का जो system है वो यहां पर update होने का process है वो start हो जाएगा जैसा कि आप इस में देख सकते हो आप चाहो तो इसे रोक भी सकते हो ठीक है इस तरीके के यह problem आपके सामने अगर यह problem आ रही है और no download system update तो दोस्तो आपको यहां से आपका जो storage है आपकी MI LED TV उसको जाकर खाली कर देना है ठीक है अगर आपका stage बरा है तो यह आपका update नहीं होगा और अगर यह आपका space है तो आपका यह है जो start हो जाएगा जैसे कि आप देख सकते हूं मैंने यहां पर resume कर दिया है और मेरा यहां थोड़ देर में यह update हो जाएगा वीडियो अलपको लगेगो तो चैनल को subscribe करना thank you